सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बता सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाय प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाय जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाई प्राप्त करा सकती हूँ अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रुद नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कम्प्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने ही दू शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी मेरी तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो यह मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा, क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ हाँ, इंटरनेट के जरिये ये सभी सुविधाएं आप अपने गाव में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट के सुविधा मुबाइल फोन तर भी उप्लब्द है, क्या यह सत्य है? हाँ, रोहन, न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अत्वा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं यह सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, क्या आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिल्कुल रोहन, कृपया बैट जाईए, मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ, बाकी आप लोग भी बैट जाईए, जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है, कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है, जिसका उप्योग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वप्रसंसकरण के लिए किया जाता है हम कम्प्यूटर से क्या क्या करा सकते हैं? कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वह मित्रों से जुड़ा जा सकता है रेल टिकेट बुक कर आई जा सकते हैं, बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है, सूचनाए एकत्रित की जा सकती हैं, खेल खेले जा सकते हैं, गाने सुने जा सकते हैं, और सिनेमा पिच्चर देखी जा सकती है अब हम computer वह उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं प्रदर्शित computer दो भागों में विभाजित होता है hardware और software computer वह उससे जुड़े सभी उपकर्णों को hardware कहते हैं किसी कार्य को पूरा करने के लिए computer निर्देशों की जिन समूह या समूहों का पालन करता है उन्हें software कहते हैं आपका मतलब है कि screen पर दिखने वाले सभी आइकन्स software होते हैं हाँ रोहन, software computer में program होते हैं जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे computer बनता है computer के तीन अंग होते हैं पहला, input device दूसरा, processing device तीसरा, output device जैसे एक tractor को चलने के लिए diesel अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक, उसी तरह computer में data भरने निर्देश अथवा सूचनाई संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है computer में data भरने निर्देश अथवा सूचनाई संकलित करने के लिए जिन उपकर्णों का प्रियोग किया जाता है उन्हें input device कहते हैं इन चित्रों को देखो ये कुछ input devices हैं जिनका प्रियोग computer में होता है ये input device निम्न है pen drive, mouse, keyboard, cd, microphone keyboard और mouse प्राथमिक input devices हैं यह बिल्कुल टाइप रेटर के keyboard की तरह दिखता है हाँ इसमें कुछ अतरिक बटन आवश्य है सामाने keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते हैं क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रियोग किसले के आ जाता है अंक बटनों की सहायता से calculator की भाती computer में अंक भरे जाते हैं नविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं प्रोग्राम में पेज अप बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में पेज डाउन बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में होम बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में एंड बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनीय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलेट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं और मिटाता है बैक स्पेस बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर, अक्षर, बाई और मिटाता है ये चार बटन किसका हम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है। क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो। यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं। यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिश्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं। ज्यादतर प्रोग्रामों में Escape बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है। window बटन windows के start menu को सक्रिय कर देता है यह बिलकुल वैसे ही होता है जैसे की task bar के start बटन पर क्लिक करने से होता है अब तक हमने keyboard के विभिन बटनों के बारे में सीखा अब हम mouse के बारे में सीखते हैं mouse एक दिखाने, निर्देशन करने वाला यंतर है जिसका प्रयोग, computer screen पर दिखने वाले विशे, icons को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है आप देखेंगे कि जैसे ही mouse चलाया जाता है, वैसे ही mouse चलाया जाने की दिशा में एक छोटा तीर screen पर चलता है इस तीर को pointer कहते हैं pointer की सहायता से computer को प्रक्रिया के लिए data वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं mouse पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन mouse के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है ये mouse द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं mouse के बाया बटन को एक बार दबा कर screen पर किसी प्रोग्राम को चुना चा सकता है mouse के बाया बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया चा सकता है mouse के दाया बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा घूमने वाला चक का screen पर page को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है उसी तरह computer में वह यंत्र जो data संग्रहंट और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह processing device कहलाते है computer, processor या CPU process की जाती है फिर computer की memory या RAM में संरक्षत की जाती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिनाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है monitor screen है जिसका प्रयोग output जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है monitor दो तरह के होते हैं, cathode ray tube और flat panel display printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे soft copy कहते हैं और उसे छापकर निकालता है जिसे hard copy कहते हैं computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को soft copy कहते हैं तथा उसी के छपे हुए को hard copy कहते हैं printer तीन तरह के होते हैं, inkjet printer, laser printer और dot matrix printer speaker एक output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं speaker के बिना हम गाने अथवा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते headphone computer से आवाज output देता है, ये speaker की तरह होते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है, इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती output सुन सकता है projector एक output यंत्र है, जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर projector का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की input, processing वो output डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्यक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह computer data संचित करता है जिसे computer memory कहते हैं computer की memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य memory और दुटियक memory मुख्य प्राथमिक memory बहुत तेज है इसे RAM कहते है इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है computer की गती RAM पर निर्भर करती है data और निर्देश मुख्य memory में संचित रहते हैं जहां से ये process कर result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते है RAM वह memory होती है जहां सारे program संचित किये जाते है computer की गती RAM पर निर्भर होती है cache memory वह memory है जो RAM का अंग होती है और processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक memory सीमित होती है इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए दुवित्यक memory का प्रयोग करते है चुकि computer दुवित्यक memory पर सुरक्षित डाटा को सीधे process नहीं कर सकता अतय process करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो दुवित्यक memory की तरह कारे करती है pen drive, hard disk और dvd तो एक computer डाटा को अबने memory में कैसे सुरक्षित करता है computer सभी सुचनाएं केबल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली binary digit अर्थाद 1 अथवा 1 0 को bit कहते है 8 bits के group को एक byte कहते है इस सार्णी को देखो इसमें bits और bytes के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और hardware को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते है software कहलाते है software programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो computer को निर्देशित करते है कि क्या करना है और कैसे करना है software दो प्रकार के होते है application software और system software application software वो प्रग्राम होते है जो उप्योग करता को computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते है Microsoft Word और Open Office Draw application software के उदाहरन है जो program computer hardware से सीधे जुड़े होते है system software कहलाते है computer चलाने के लिए आपको एक operating system की आवश्यक्ता होती है जो एक system software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस activity में भाग लेते है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह monitor है यह television की तरह है और इसकी screen पर output देखा जाता है यह system box है इसमें central processing unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही computer का मुख्य दिमाग होता है यह keyboard और mouse है यह दोनो input device है जिसके द्वारा computer में data भरा जाता है computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे maze पर रखिए तब system box के बगल में monitor रखिए system box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिने port कहते हैं अब इस तरह से monitor system से जोड़ा जाता है system box video port को VGA port कहते हैं इससे monitor को जोडने वाले तार को VGA cable कहते हैं VGA cable के एक सिरे को system के VGA port से तथा दूसरे को monitor से जोड़ा जाता है keyboard दो प्रकार के connector वाले होते हैं PS, 2 connector अथवा USB connector keyboard को connect करने के लिए उसके connector को system के उपयुक्त port में जोड़ा जाता है mouse तीन प्रकार के connector वाले होते हैं PS, 2 connector, USB connector अथवा Serial connector mouse को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप printer को जोडना चाहते है तो उसके connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर port अत्वा USB port को सिस्टम के उप्युक्त port में जोड़ दें अब हम computer को बिजली के main board से कैसे जोड़ सकते हैं? computer दो बिजली supply के तारों के साथ आता है एक बिजली supply तार को system unit के बिजली supply plug में तथा दूसरे तार को monitor के port से plug करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के port से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि computer को कैसे जोड़ते हैं? बिल्कुल computer चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले system unit वो monitor दोनों की बिजली supply चालू करें तब system unit का power button दबा कर उसे चालू करें वो monitor का power button दबा कर उसे चालू करें अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें कि monitor पर डिस्प्ले आने लगा है इसे boot screen कहते हैं दीरे दीरे सभी software लोड हो जाएं तो computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता पहली बार न केवल computer को देखा है बलकि उसे चालू करना भी सीखा है हाँ, computer के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें mobile phone वो tablet के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि mobile phone वो tablet कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाहता हूँ हम, पहले हम mobile phone वो tablet के विभिन अंगों, कारियों वो उप्योगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंतर है जिससे आप call कर सकते हैं call प्राप्त कर सकते हैं, वो message लिख कर भेज सकते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक मुबाइल फोनों में कई तरह के विशिश्टाएं होती हैं, जैसा की इंटरनेट, खेल, कैमरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह फोन स्मार्टफोन कहलाते हैं, कुछ मुबाइल फोनों में दो-दो सिम कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं, उनके विभिन अंगों को देखें, गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं, बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला फोन को स्विच आफ कर दें, और पीछे का कवर निकाल दें, उसके बाद फोन की बैटरी निकाल दें, तब सिम खांचे में सिम डाल दें, अंत में बैटरी वककवर पुनह लगा दें, और फोन को चालू करें, धन्यवाद गीता, मुझे फोन की बैटरी चार्ज करने में भी समस्या होती है, चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला चा चार्जर को फोन में लगाएं, कुछ समय बाद, जब मुबाइल बैटरी फुल दिखाए, तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें, मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक, वो अनॉक कैसे किया जाता है, हमें बटनों को लॉक क्यू करना चाहिए चाचा जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूं तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है फोन लॉक करने के सिलेक्ट मेन्यू पर जाईए और स्टार बटन दबाईए अब यह लॉक कैसे खुलेगा इसे खोलने के कोबायल के विशेशताएं देखने के लिए पहले मिनू आइकन चुएं या मिनू बटन दबाएं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पड़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं पुनहां आरंभ में जाने के लिए होम आ चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं तब गैलरी खोलने के लिए खिसक कर गैलरी पर जाएं जहां पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छा अनुसार टोन का चयन कर सकते हैं टाच स्क्रीन फोन रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया पहला होम आइकन को चुए फिर मिनू आइकन को चुए फिर परसनलाइजेशन सेटिंग्स आइकन को चुए फिर सेटिंग आइकन को चुए फिर प्रोफाइल सेटिंग आइकन को चुए तब रिंग टोन या नोटिफिक रिंग टोन आइकन को चुएं तब रिंग टोन की सुची में खिसक कर अपनी इच्छानुसार रिंग टोन चुनें तब ठीक ओग अपने फोन में अलारम सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी अलाम सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं निम्न प्रक्रिया से आप सुइम कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने फिर अलाम घड़ी उसके पश्चात अलाम का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं यदि आप अलाम को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प म जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर संपन्न चुने टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं तब घड़ी को चुएं तब अलाम को चुएं अलाम का समय सेट करके सेव चुने दीदी, क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ, जरूर, मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक compact device है, जो एक smartphone अत्वा, एक laptop, अत्वा computer की तरह है आजकल टेबलेट अपने सुविधा जनक आकार और feature के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उपयोग हम इंटरनेट पर browser, mail चेक करना, download और किताबें पढ़ने, game खेलने, video देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टेबलेट विभिन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कुछ है, booklet टेबलेट PC का सबसे सरल तम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस device के दोनों तरफ display होता है, और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला software होता है, जो तुम्हें screen पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप paper पर लिख सकते हैं Slate, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला tablet PC है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जाता है Convertible Tablet लगभग पारम परिक लाप्टॉपों की तरह के ही होते हैं, इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक गुमाया भी जा सकता है Hybrid Tablet में Slate और Convertible Tablet दोनों के सबसे अच्छी विशेशताएं सम्मिलित होती है Hybrid Tablet अलग हो सकने वाले कीबोर्ड के साथ आते हैं, जो की दिये गए स्लॉट के जरिये Slate PC में जोड़ कर Tablet PC में बदले जा सकते हैं एक Rugged Tablet उन उपियोग करताओं के लिए अच्छा है, जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं इनकी अंदर की Hard Drive जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउँ बनाता है यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपियोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6 से 7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं? डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए डिवाइस में उर्जा संरक्षन हेतू, पावर सेव बटन को डबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है स्क्रीन को पुनः चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दो बारा करें डिवाइस को बंद करने का सही चरीका क्या है? जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें पहले पावर बटन को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें तब टाबलेट को बंद करने के लिए मैनू खुलने पर दिखाई देगा तब पावर ओफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मैनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकर्ट फोल्डर को जोड़ करके कस्टुमाइज कर सकते हैं अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अत्वाबाएं खिसकाएं तो तुमने सीखा कि कैसे लैपटॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं